नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। पंजाब के जालंधर और गुरदासपुर में पीएम मोदी ने की रैली, तो वहीं हिमाचल प्रदेश के शिमला में किया रोड शो। मंडी में विशाल रैली को भी किया संबोधित। विपक्ष पर प्रहार का दौर भी रहा जारी। राहुल गांधी कल जाएंगे पंजाब, चुनावी रैलियों का करेंगे आगाज। 25 मई को अमृतसर, 29 मई को पटियाला और लुधियाना में रैली। प्रियंका गांधी भी रहेंगे एक्टिव। स्वाति मालीवाल केस में केजरीवाल के चहेते विभव कुमार को लगा बड़ा झटका। कोर्ट ने फिर चार दिन की न्यायिक हिरासत में भेजा। वोटिंग डेटा सार्वजनिक करने की मांग कर रहे याचिकाकर्ताओं को लगा सुप्रीम झटका। कोर्ट ने आदेश देने से किया साफ साफ इनकार। चुनाव आयोग को Supreme Court से मिली राहत। नंदीग्राम हिंसा के बाद एक्शन में बंगाल की राज्यपाल ममता बनर्जी को लिखा पत्र, कहा बंद करो खून खराबा, मांगी रिपोर्ट। खबरों की शुरुआत में सबसे पहले बात पीएम मोदी के चुनावी दौरे से जुड़ी। लोकसभा चुनाव को देखते हुए पीएम मोदी लगातार अलग अलग राज्यों का दौरा कर रहे हैं। इसी कड़ी में पीएम मोदी आज हिमाचल और पंजाब के दौरे पर रहे। पीएम मोदी हिमाचल में बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनौत और सुरेश कश्यप के लिए चुनाव प्रचार किया, विशाल रैली को संबोधित किया। हिमाचल प्रदेश के शिमला में पीएम ने रोड शो भी किया। पीएम मोदी ने विपक्ष के इंडी गठबंधन पर निशाना साधते हुए कहा कि उनकी साजिश का ताजा उदाहरण पश्चिम बंगाल में सामने आया। दो दिन पहले ही वहां कोलकाता उच्च न्यायालय ने कई मुस्लिम जातियों के आरक्षण को खत्म कर दिया। पीएम मोदी ने कहा कि वोट बैंक के लिए ही कांग्रेस राम मंदिर का विरोध करती थी। इन्होंने मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा का भी विरोध किया। पीएम ने कहा कि कांग्रेस में राम मंदिर को लेकर साजिश चल रही है। कांग्रेस सत्ता में आई तो राम मंदिर पर ताला लगा देंगे। हिमाचल के बाद पीएम पंजाब पहुंचे। रैली को संबोधित करते हुए पीएम ने कहा कि 1971 के भारत पाक युद्ध के समय अगर मोदी पीएम होता तो करतारपुर साहब भारत में होता। इसी के साथ केजरीवाल पर निशाना साधते हुए पीएम मोदी ने कहा कि जो अपने गुरु अन्ना हजारे के साथ धोखा कर सकते हैं, दिन में दस बार झूठ बोलते हैं, वो पंजाब का भला नहीं कर सकते। हिमाचल प्रदेश में लोकसभा की चार सीटें, पंजाब में दस। क्या कुछ तैयारी है पीएम मोदी की?
देखिए, प्रधानमंत्री मोदी बिल्कुल विपक्ष के ऊपर हमलावर हैं।
हिमाचल प्रदेश में तो चारों चार सीटें बहुत ही जबरदस्त दावेदारी है भारतीय जनता पार्टी की, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी न सिर्फ हिमाचल के लोगों को एड्रेस कर रहे हैं, भाषण टेलीविजन पे चलता है और वो विपक्ष की जो मुस्लिम अपीजमेंट पॉलिटिक्स है उसको एक्सपोज कर रहे हैं। बिल्कुल सही उदाहरण उन्होंने दिया कि किस तरीके से आप देखिए 178 ओबीसी कास्ट के लिस्ट में आपने 117 कास्ट मुसलमानों के डाल दिए। 100 सीट अगर वहां पर नौकरी के लिए आती है तो मालूम चलता है कि उसमें 70 से 80 फीसदी मुस्लिम्स वो नौकरी खा जाते हैं और जो हिंदू ओबीसी है जिनका अधिकार है वो रह जाता है। तो एक तो मसला ये है। और कांग्रेस पार्टी को लेकर के वो लगातार एक नई जानकारी आई कि किस तरीके से जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस है उसको यूपीए सरकार ने, कांग्रेस पार्टी की सरकार ने eight seven seven eight, आठ हजार सात सौ अठहत्तर इस तरह के इंस्टीट्यूशंस जहां उन्होंने माइनॉरिटी स्टेटस दे दिया। जैसे ही माइनॉरिटी स्टेटस आप देते हो तो ठीक वैसे ही चाहे वो अलीगढ़ हो चाहे वो जामिया हो, वहां एससी एसटी ओबीसी रिजर्वेशन खत्म हो जाता है। तो ये जो जातीय जनगणना के बारे में बात कर रहे थे राहुल गांधी, तो ये एक्सप्लेन कौन करेगा कि आपने यूपीए सरकार के दौरान 8778 इंस्टीट्यूशंस में रिजर्वेशन दलितों के लिए और ओबीसी के लिए खत्म किया, इसके लिए कौन जवाब दे? और अरविंद केजरीवाल वो तो प्रधानमंत्री के हमले से अभी तक वो संभल नहीं पाए हैं। आज नया कह दिया भाई दिन भर में दस बार, दस बार झूठ बोलते हैं। वाकई लोग अब समझने लग गए हैं कि केजरीवाल की राजनीति का आधार ही झूठ, फरेब और अफवाह है।
जी, तो एक तरफ जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज दूसरे दिन भी पंजाब के दौरे पर रहे, तो वहीं कल राहुल गांधी के पंजाब दौरे की खबर है। पंजाब में मतदान आखिरी चरण में है, जिसको लेकर अब तमाम पार्टियां एक्टिव हो गई है। खबरों के मुताबिक राहुल गांधी और प्रियंका गांधी की करीब पांच रैलियां तय की गई है। राहुल गांधी अपनी रैलियों का आगाज पच्चीस मई को अमृतसर से करेंगे। इसके अलावा उनतीस मई को पटियाला और लुधियाना में रैली आयोजित करने की तैयारी चल रही है, जबकि छब्बीस मई को प्रियंका गांधी की रैलियां शुरू होंगी। इस दौरान श्री फतेहगढ़ साहिब और जालंधर में प्रियंका रैली करेंगी। इसके अलावा मल्लिकार्जुन खड़गे, सचिन पायलट और अन्य स्टार कैंपेनर पंजाब में सक्रिय दिखेंगे। जिस तरह से कांग्रेस पंजाब में एक्टिव नजर आ रही है, बाकी किसी राज्यों में नजर नहीं आई थी। किस तरह से कैंपेन की तैयारी है?
देखिए, जब पिछली बार चुनाव हुए थे तो चौवन पचपन का जो आंकड़ा कांग्रेस पार्टी लेकर के आई थी, उसमें दो तीन राज्य जो हैं उनकी बहुत ही अहम भूमिका थी। उसमें से एक राज्य है पंजाब, तेरह सीटें हैं और वहां पे पिछली बार आठ सीटें जो है कांग्रेस पार्टी जीती थी। तो यहाँ पे वहां पे पहले इनकी सरकार भी थी और वहां पे आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन नहीं है। और यहां पे जोर लगाने का मतलब यह है कि कांग्रेस पार्टी को रिवाइव करने की आवश्यकता है। अब क्या होगा, तारीख जो आपने सवाल किया कि क्यों अचानक से एक्टिव हो गई है, ये जानबूझ के एक स्ट्रेटजी है। कल दिल्ली में वोटिंग डाली जाएगी, वोटिंग खत्म और अलायंस भी खत्म, और उसके बाद अरविंद केजरीवाल और राहुल गांधी के बीच, कांग्रेस पार्टी और आम आदमी पार्टी के बीच जो युद्ध की शुरुआत होगी वो बताएगा कि ये जो इंडी गठबंधन नाम का जंतु इन लोगों ने क्रिएट किया था वो कितना फरेबी था, कितना झूठ था।
जी, अगली खबर में बात स्वाति मालीवाल केस में केजरीवाल के चहेते बिभव कुमार को कोर्ट से लगे बड़े झटके की। स्वाति मालीवाल के साथ मारपीट के आरोपी बिभव कुमार की पुलिस हिरासत की अवधि आज खत्म हो रही थी। आज बिभव को दिल्ली पुलिस ने तीस हजारी कोर्ट में पेश किया। सुनवाई के दौरान बिभव के वकील ने कई तरह की दलीलें दी, पर कोर्ट ने बिभव कुमार को चार दिनों यानी कि अट्ठाईस मई तक की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। कोर्ट का ये फैसला केजरीवाल के लिए भी बड़ा झटका है। कोर्ट ने फिर से चार दिन की न्यायिक हिरासत बढ़ा दी है। कैसे फंस गए हैं बिभव?
मतलब न्यायिक हिरासत का मतलब हो गया कि वो जाएंगे तिहाड़ जेल। अब चीफ मिनिस्टर जाएगा तिहाड़ जेल तो बिना पीए के कैसे जाएगा? पीए तो होना जरूरी है। हर जगह साय की तरह विभव केजरीवाल के साथ लगा रहता था, तो अब दो तारीख को केजरीवाल को भी जाना है, तो वहां व्यवस्था करने के लिए <laughs> जज साहब ने उनको भेज दिया। और क्या बात हुई है, ये केस ऐसा है कि लंबा नपेंगे विभव कुमार। एक महिला सांसद को पीटने का अंजाम क्या होता है ये अब उनको समझ में आएगा। रही बात अलग-अलग थ्योरीज की, अलग-अलग कहानी की, एक बात बिल्कुल साफ है, मेडिकल रिपोर्ट्स ने जब ये कंफर्म कर दिया कि पिटाई हुई है, चोटें आई है, तो अब यहाँ पे बचने की उम्मीद जो है बहुत कम है। ये अभी लंबा इन्वेस्टिगेशन चलेगा, बहुत सारे सबूत इन्होंने डिस्ट्रॉय किए हैं, तो जो तमाम सिनेरियो नजर आ रहा है, दो तारीख को केजरीवाल पहुंचेंगे, उससे पहले विभव वहां पहुंच गए हैं, शायद व्यवस्था करने के लिए उनको बहुत समय थोड़ा मिल जाएगा।
जी, अब बात Supreme Court से विपक्ष को लगे बड़े झटके की। लोकसभा चुनाव के बीच वोटिंग के आंकड़ों में गड़बड़ी के आरोप लग रहे हैं। कई विपक्षी राजनीतिक पार्टियों का दावा है कि चुनाव वाले दिन वोटिंग प्रतिशत कुछ और होता है और एक हफ्ते बाद कुछ और। इसको लेकर Supreme Court में भी याचिका दायर की गई थी। मांग की गई कि Supreme Court चुनाव आयोग को वेबसाइट पर फॉर्म 17C की स्कैंड कॉपी अपलोड करने का आदेश दे, पर आज इन विपक्षी पार्टियों को बड़ा झटका लग गया। Supreme Court ने चुनाव आयोग की वेबसाइट पर 48 घंटे के अंदर बूथ वाइज वोटिंग डेटा और फॉर्म 17C data upload करने का निर्देश देने से साफ-साफ इनकार कर दिया है। विपक्षी पार्टियां लगातार ये मुद्दा उठा रही थी, लेकिन Supreme Court ने मना कर दिया। कितना बड़ा झटका।
देखिए, ये डिमांड करना ही अपने आप में ये बताता है कि ये लोग एक लूजर्स माइंडसेट के साथ ये लोग कोर्ट को जो है डिस्टर्ब करने के लिए अप्रोच कर रहे हैं। ईवीएम से प्रॉब्लम है उनको, प्रक्रिया से प्रॉब्लम है उनको, डेट से प्रॉब्लम है, सात फेज में चुनाव हो जाए तो उसमें प्रॉब्लम है इनको, व्यवस्था से प्रॉब्लम है इनको, तमाम चीज़ों से प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है। क्या मांग कर रहे हैं ये? 48 घंटे में सब कुछ लगा दो। इसी ने कहा कि my Lord ये मत करवाया जाए, कोई भी व्यक्ति फोटो खींच लेगा, डाटा बदल देगा, कोहराम मचा देगा सोशल मीडिया के ऊपर। हमें अब कानून उस हिसाब से भी देखना पड़ेगा, बनाना पड़ेगा, और उसके लिए कोई सजा भी नहीं होगी। इलेक्शन कमीशन के वेबसाइट के को फोटो लेकर के कोई डाटा इधर से उधर करके वो डाल देगा, उसको कोई उसको सजा भी नहीं मिलेगी, क्योंकि इस तरह के कानून अभी तक बने नहीं है। और जबकि जो वोटिंग होती है, जो ईवीएम बंद किया जाता है, तो हर मशीन के ऊपर जो पोलिंग एजेंट्स होते हैं उसके सिग्नेचर्स की आवश्यकता होती है, कितने वोट डाले गए वो सारा मैच किया हुआ होता है। इवन हर उम्मीदवार के रिप्रेजेंटेटिव को ये अधिकार होता है कि जो ईवीएम पैक हुआ है उसके ऊपर अपना धागा, अपनी निशानी, अपनी तरफ से लॉक लगा सकते हैं। यहां तक की सुविधा है, फिर भी इनको प्रॉब्लम है हर चीज से। तो जो बात समझ में आ रही वो क्या है कि 11-12 बजे तक जो है वो लोग इंतजार करेंगे, रिजल्ट जो है इनके खिलाफ जाएगा, रोना धोना शुरू कर देंगे, तो फिर ईवीएम गड़बड़ हो गया, तो इलेक्शन कमीशन जो है वो गड़बड़ कर दिया, फिर बोलेंगे भाई पुतिन की तरह इलेक्शन हो गया। ये बेसिकली क्या-क्या बहानेबाजी हो सकती है उसकी तैयारी में जुटे हुए हैं।
जी, आखिरी खबर में बात नंदीग्राम हिंसा से जुड़ी। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल सीवी आनंद बोस ने पूर्व मेदिनीपुर जिले के नंदीग्राम में एक बुजुर्ग महिला की हत्या को लेकर मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की आलोचना की है। उन्होंने सीएम को तत्काल कार्रवाई करने और कार्रवाई की रिपोर्ट उन्हें सौंपने का निर्देश दिया है। राज्यपाल ने ममता बनर्जी को चिट्ठी लिखकर सख्त कार्रवाई की बात भी कही है। चिट्ठी में राज्यपाल ने ममता बनर्जी को चेतावनी भी दी कि वो खून खराबा बंद करे। उन्होंने साथ ही कहा कि सुनिश्चित करे कि सभी जरूरी कार्रवाई आचार संहिता के मापदंडों के भीतर की जाए। क्या कुछ चल रहा है नंदीग्राम में?
कुछ नहीं चल रहा है, चिट्ठी लिखने से क्या होगा? सारे सिस्टम, Supreme Court, राष्ट्रपति, केंद्र सरकार सब आंख बंद करके बैठी हुई है। भाई पिछली बार चुनाव हुआ, उसके बाद कितना बवाल मचा, कोई कुछ हुआ नहीं, चिट्ठी लिखते रहिए। सीबीआई की टीम जाती है उसको पीटना चालू कर देते हैं, उसको जेल में बंद कर देती है ममता बनर्जी, चिट्ठी लिखते रहिए। ईडी की टीम जाती है तो शाहजहां शेख जो है उस पर हमला करवा देता है, घायल करके भेज देता है, चिट्ठी लिखते रहिए। बम चल रहे हैं, हिंसा हो रही है, सब कुछ हो रहा है, कानून को ताक पर रख दिया गया है, आप चिट्ठी लिख रहे हैं। ये वायरस है। इस तरह का जो पॉलिटिकल कल्चर जो बंगाल के अंदर में है वो एक वायरस है, देश भर में फैलेगा तो एनआरकी आ जाएगी। तो कभी-कभी सख्त होकर के भी कुछ फैसले लेने पड़ते हैं। बंगाल में कानून का राज खत्म हो गया, वहां पे मॉबोक्रेसी है, वहां डेमोक्रेसी नहीं है। और इसीलिए इस चुनाव के बाद कुछ न कुछ इस तरह का परमानेंट इलाज बंगाल का करना जरूरी है। अदरवाइज जिस तरह से ये वृद्ध महिला की मौत हुई है, आए दिन वहां लोग मरते हैं, आए दिन वहां हत्याएं होती है, लेकिन उसकी सुध लेने वाला कोई नहीं है। सबको अपनी अपनी राजनीतिक रोटी सेकनी है, मरने वाला मरता जाए, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। इसलिए बंगाल में जो कुछ भी हो रहा है इसके लिए सारे लोग जिम्मेदार हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद सर बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital tv में। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और capital tv को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।